गुड मॉर्निंग दिल्ली, बहुत स्वागत है आप सभी का सुबह के हमारे इस खास बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ मरियम अली। चलिए जल्दी से नजर डाल लेते हैं आज की बड़ी खबरों पर। सिंगर diljit dosanjh इस वक्त सिर्फ देश में ही नहीं दुनिया में भी छाए हुए हैं। उनके फैंस इतने ज़्यादा दीवाने हैं कि लाखों की भीड़ लग जाती है उनके कॉन्सर्ट में। अब उनका जो dil luminati tour है उसी को लेकर आज उनका चंडीगढ़ में कॉन्सर्ट है। अब कॉन्सर्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा सुरक्षा की गई है और ये जो कड़े इंतजाम किए गए हैं सुरक्षा के, इसकी एक वजह ये भी है कि उनका जो कॉन्सर्ट होना है उसमें पंजाब के सीएम भगवंत मान और वहीं हरियाणा के सीएम नायब सिंह सैनी भी शामिल होंगे। बता दें कि चंडीगढ़ के सेक्टर चौंतीस में प्रदर्शनी ग्राउंड में ये कॉन्सर्ट होगा। इसमें दोनों राज्य के सीएम मौजूद रहेंगे। वहीं इसके अलावा कार्यक्रम में पंजाब के राज्यपाल और चंडीगढ़ के प्रशासक गुलाब चंद कटारिया भी मौजूद रहेंगे। इसे लेकर चंडीगढ़ पुलिस और प्रशासन के अधिकारी विशेष व्यवस्था में जुट गए हैं। वहीं डी जी पी सुरेंद्र सिंह यादव ने कार्यालय स्थल का खुद दौरा किया। उनके साथ पुलिस विभाग के अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी शामिल रहे। बता दें कि कार्यक्रम में चंडीगढ़ पुलिस के अफसरों समेत करीब बारह सौ जवानों को तैनात करने का फैसला किया गया था, मगर हरियाणा और पंजाब के मुख्यमंत्री समेत अन्य बड़े नेताओं और साथ ही उद्योगपतियों के पहुंचने की सूचना पर सुरक्षा व्यवस्था और ज्यादा कड़ी कर दी गई। सुरक्षा में तैनात पुलिसकर्मियों की संख्या बारह सौ से बढ़ाकर दो हज़ार पाँच सौ कर दी गई है। हरियाणा और पंजाब पुलिस भी मौजूद रहेगी। वहीं कार्यक्रम को लेकर दोनों ही प्रदेशों से अधिकारी कार्यक्रम स्थल पर जांच के लिए लगातार पहुंच रहे हैं। उधर संयुक्त किसान मोर्चा ने ये ऐलान किया था कि चौदह दिसंबर यानी आज वो दिल्ली के लिए रवाना होंगे। और आपको बता दें कि ये खबर आई है करीब बारह बजे एक सौ एक किसानों का जत्था शंभू बॉर्डर से सीधा दिल्ली के लिए रवाना होने की कोशिश करेगा। इसी पर जो किसान नेता है सरवन सिंह पंढेर, उन्होंने क्या कुछ बताया, सुनिए।
पूरे देश हित में देश के किसान मजदूर के लिए कारपोरेट हमारी खेती मंडी को खत्म ना कर दें और किसान की पैदावार उसकी उपज का उन्हें खरीद का गारंटी कानून मिले, खेतिहर मजदूर को दो सौ दिन नरेगा और अन्य मांगों को लेकर आंदोलन तीन सौ सातवें दिन में पहुंच चुका है और अमर अनशन इस समय उन्नीसवें दिन में पहुंच चुका है। आज हमारा तीसरा जत्था एक सौ एक किसान का मजदूर का जो है दिल्ली की ओर कूच करेगा। समय होगा बारह बजे, जिसकी अगुवाई जसविंदर सिंह जी लौंगोवाल, मलकीत सिंह जी गुलामी वाला और हमारे और साथी भंगाला जी हैं और भी लीडर्स होंगे जो इनकी अगुवाई करेंगे। और देखिए, पूरा देश किसान मजदूर आंदोलन से जुड़ा हुआ है, लेकिन स्वयं प्रधानमंत्री जी इस आंदोलन से अपनी दूरी बना के रख रहे हैं। हमारे कृषि मंत्री जब प्रेस उनको घेर के सवाल करती है, कुछ इनके ऊपर बोल भी नहीं रहे हैं। और जिस तरह के भाजपा के एम पी बयानबाजी कर रहे हैं, वो समुदायों में फूट डालने वाली है। और सरकार की एजेंसियां पूरे जोर शोर पर लगी हुई हैं। पंजाबियों में, अढ़ाई करोड़ हरियाणा वासियों में ये बात पुट करने में लगी हुई है कि पंजाब हरियाणा मिल भी जाए पूरे का पूरा तो भी मोर्चा जीता नहीं जा सकता। देखिए, मैं कहता हूं तीन करोड़ आवाम बहुत बड़ी बात होती है और ये अढ़ाई करोड़ हरियाणा के लोग, ये साढ़े पांच करोड़ लोगों को मैं आह्वान करना चाहता हूं, अब जिस तरह से आपने मन बना लिया है, आप अगर इकट्ठे होकर इस मोर्चे को जिस तरह से सपोर्ट करना शुरू कर रहे हैं, पूरा देश, देश का एक सौ चालीस करोड़ लोग आपकी सपोर्ट में आएंगे।
वहीं देश के संविधान के पिछहत्तर साल पूरे होने पर संसद में संविधान को लेकर चर्चा हुई थी। इस पर विपक्ष के कई नेताओं ने केंद्र सरकार को घेरा, कई सवाल किए। इस पर आज पी एम मोदी उन सब सवालों के जवाब देने वाले हैं। इसी को लेकर नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी भी संसद में अपनी बात रखेंगे। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री का भाषण शाम चार बजे के करीब होगा, जबकि राहुल गांधी का संबोधन करीब दो बजे हो जाएगा। वहीं बीते दिन की चर्चा में विपक्ष और पक्ष के बीच जोरदार वार पलटवार देखने को मिला। सरकार की ओर से जहां रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मोर्चा संभाला, वहीं विपक्ष की ओर से प्रियंका गांधी और अखिलेश यादव समेत बाकी कई सांसदों ने तीखा हमला बोला था। केरल के वायनाड से भारी भरकम जीत दर्ज कर संसद पहुंची प्रियंका गांधी ने बीते दिन लोकसभा में अपना पहला भाषण दिया। इस दौरान उनके भाई राहुल की खुशी देखने लायक थी। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने जैसे ही प्रियंका का नाम पुकारा, पास बैठे राहुल गदगद हो उठे। यही नहीं, स्पीच के दौरान भी राहुल बीच बीच में प्रियंका गांधी की हौसला अफजाई करते दिखे। आपको बता दें कि केरल की जिस वायनाड सीट से प्रियंका गांधी जीत कर आई हैं, वो पहले राहुल गांधी के पास थी। राहुल गांधी ने चार जून दो हज़ार चौबीस को आए लोकसभा नतीजों के बाद वायनाड सीट छोड़ दी थी। उन्हें यू पी की रायबरेली और केरल की वायनाड दोनों से जीत हासिल हुई थी, लेकिन राहुल गांधी ने रायबरेली से ही सांसद बनने का फैसला किया था। चलिए थोड़ी जानकारी मौसम की ले लेते हैं। कई दिनों से हम आपको बता रहे हैं कि दिल्ली एन सी आर में शीतलहर चल रही है। इसी को लेकर बीते दिन I am D ने ये अलर्ट भी दिया था कि दो दिन यानी कि आज और कल, सैटरडे और संडे काफ़ी ज़्यादा शीतलहर देखने को मिल सकती है। लेकिन जैसे कि आज की सुबह हुई तो ठंड में थोड़ी सी राहत देखने को मिली, जिसके बाद जो I am D का पूर्वानुमान था वो गलत साबित हो गया। लेकिन आने वाले दिनों में हो सकता है कि शीतलहर ऐसी ही जारी रहे।
वहीं मौसम विभाग का कहना है कि उत्तर पश्चिम भारत के ज्यादातर हिस्सों में न्यूनतम तापमान में कुछ खास बदलाव नहीं हुआ। दिल्ली और कुछ जगहों पर स्थानीय मौसमी परिस्थितियों, हवा की गति और दिशा में हुए बदलाव से न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी हुई है। I am D ने शनिवार यानी आज के लिए पहले से जारी येलो अलर्ट वापस ले लिया है। उधर I am D के मुताबिक आज आसमान साफ रहेगा। सुबह और शाम के वक्त स्मॉग और धुंध हो सकती है। अधिकतम तापमान सत्ताईस डिग्री रहेगा तो वहीं न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस रह सकता है। वहीं अगर संडे की बात करें तो उस दिन मौसम ऐसा ही रहेगा, लेकिन मौसम विभाग ने आज पंजाब, हरियाणा समेत उत्तर पश्चिम भारत के कई इलाकों में शीतलहर चलने का पूर्वानुमान जारी कर दिया है। वहीं I am D के मुताबिक बीते दिन दिल्ली में अधिकतम तापमान बाईस पॉइंट आठ डिग्री दर्ज किया गया, जो सामान्य है और पिछले दिन के मुकाबले ज़ीरो पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस ज़्यादा रहा। वहीं न्यूनतम तापमान की बात करें तो वो नौ डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ, जो सामान्य है। पिछले दिन यानी बृहस्पतिवार को न्यूनतम तापमान चार पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। इसके मुकाबले दिल्ली में न्यूनतम तापमान साढ़े चार डिग्री सेल्सियस ज़्यादा रहा। तो ये थी आज की वो ज़रूरी खबरें जो हमने आपको बताई। हम आपको इसका अपडेट भी लगातार देते रहेंगे, बस आपको उसके लिए जुड़े रहना होगा Navodaya Times पंजाब केसरी के साथ।